So hey everyone, welcome again in this session. We are going to discuss about diagnostic test, इसका कंस्ट्रक्शन, इसके यूजेस, ठीक है। सो, जो पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है Diagnostic Test, जैसे आपने थंबनेल के अंदर देख लिया होगा कि mathematics की बात होगी, विद रेफरेंस टू मैथमेटिक बात करेंगे हम यहाँ पे। कंस्ट्रक्शन कैसे करते हैं, क्या क्या Steps होते हैं, ठीक है, और क्या क्या यूजेस होते हैं इसके Diagnostic Test के मैथमेटिक्स के अंदर। एंड आफ्टर दैट आपका आ जाएगा ये कंस्ट्रक्शन, उसके साथ एक और टॉपिक इसमें हम कवर करने की कोशिश करेंगे जो कि हमारा रहेगा एनालिसिस चार्ट, ठीक है। आपने देखा होगा यहाँ पे Diagnostic chart, ठीक है, जिसको हम Error Analysis Table भी कहते हैं, ये भी हम इसमें कवर करेंगे, ठीक है, कैसे आपको बनाना है एंड क्या क्या चीज़ें करनी है आपको इसमें। बहुत सरल तरीके से यहाँ पे चीज़ों को हम कोशिश करेंगे करने की, ठीक है। एंड, uh, शुरू करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो आप शुरुआत जब भी करोगे तो थोड़ा सा मीनिंग से शुरुआत करना, ठीक है। तो Diagnostic Test की अगर हम बात करें तो इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, वैसे नैदानिक परीक्षण कहते हैं इसको हम, ठीक है। तो ये आप कर भी सकते हो, ठीक है। तो नैदानिक परीक्षण में क्या होता है कि इसका अर्थ बताओ आप सबसे पहले। तो शुरुआत करोगे तो थोड़ा सा इसके बारे में लिखो, इंट्रोडक्शन के अंदर मीनिंग आ जाएगा आपका, ठीक है। थोड़ा सा कंसेप्ट लिख दो, उसके बाद आप दो डेफिनेशंस लिख दो, एंड then आप जो भी पूछा गया, अगर कंस्ट्रक्शन पूछा गया है तो कंस्ट्रक्शन के बारे में लिखो, ठीक है, एंड इसके यूजेस लिखने हैं आपको। तो Diagnostic Test की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसा टाइप का टेस्ट होता है, ठीक है, जिसमें हम देखो सबसे पहले जैसे डायग्नोस्टिक या डायग्नोस का मतलब आप सबको पता है, जैसे किसी पर्सन को डिजीज़ है, ठीक है, तो हम उसको क्या करते हैं, हॉस्पिटल लेके जाते हैं, ठीक है, फिर उसका वहाँ पे टेस्ट होता है, तो हम बोलते हैं ना डायग्नोस, पता करा हमने, ठीक है, कि उसको ये डिजीज़ है, ठीक है। वैसे करके हम बच्चों के अंदर भी जो है वो कि क्या क्या डिफ़िकल्टीज फेस कर रहे हैं वो, क्या क्या उनको दिक्कत आ रही है, ठीक है, क्या क्या एरर कर रहे हैं वो, क्या क्या लर्निंग डिफ़िकल्टीज आ रही हैं, उन सभी का पता करने के लिए जो हम टेस्ट वो डिज़ाइन करते हैं ना, that is known as Diagnostic Test, ठीक है। तो वही लिखा हुआ है यहाँ पे, diagnostic test is a type of test that is designed, मतलब इसको हम निर्माण करते हैं इसका पहचानने के लिए विशेष लर्निंग डिफ़िकल्टीज, ठीक है, and misconceptions that students may have in mathematical concept में जो बच्चों को आ रही हैं, बहुत सारी जो डिफ़िकल्टीज आ रही हैं उनको सीखने में, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए जो हम टेस्ट तैयार करते हैं that is known as Diagnostic Test। Simple, clear हो गया। अब यहाँ पे लिखा है कि दिस टेस्ट हेल्प करता है टीचर की to distinguish, sorry, to diagnose, to diagnose the areas where students, बच्चों को क्या क्या दिक्कत आ रही है, ये टीचर की हेल्प करता है उसका पता करने में। जैसे बच्चे क्या क्या चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, इंडिविजुअल नीड्स क्या क्या हैं बच्चों की, ठीक है। जैसे होते हैं ना बच्चे, हर बच्चे को समझ नहीं आता, जो भी हम तरीका यूज़ करते हैं, दस बच्चों को समझ आ रही है, पाँच बच्चों को समझ नहीं आ रही, तो हम पता कर सकते हैं कि इंडिविजुअल नीड्स क्या हैं, व्यक्तिगत ज़रूरतें क्या हैं बच्चों की, अलग अलग बच्चे जो बैठे हुए हैं इनके हिसाब से हम कैसे जो है वो टीचिंग कर सकते हैं, that is personalise teaching, यानी बच्चे की नीड के हिसाब से उसको कहाँ कहाँ पे दिक्कत आ रही है, ठीक है, व्यक्तिगत शिक्षण कर सकते हैं। एंड टेलर टीचिंग हो गया, ठीक है, ये भी टीचर कर पाएगा, यस, मतलब टेलर टीचिंग क्या होता है कि टीचिंग मेथड्स को चेंज कर पाएगा वो, मेथोलॉजी, टीचिंग एड्स डिज़ाइन कर पाएगा as per the needs and interest या लेवल ऑफ द चिल्ड्रन। उसके बाद टीचिंग कंटेंट एंड मेथोलॉजीज, ठीक है, कि क्या क्या पढ़ाएगा, कौन कौन सी मेथोलॉजी का यूज़ करेगा, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे टीचर जो है वो डायग्नोज कर सकते हैं। अब देखो बच्चों को समझ नहीं आ रही, कहीं ना कहीं आपका मेथड जो है वो उतना अफेक्टिव नहीं है पढ़ाने का, तो आप उसको कैसे बेहतर बना सकते हो वो सारा यहाँ से आपको पता चलेगा जब आप Diagnostic Test कंडक्ट करोगे। तो ये सारे एरियाज लिख सकते हो आप कि ये सारे एरियाज का पता करने में हेल्प करता है ये टेस्ट। अब कौन करेगा, टीचर करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे डायग्नोस का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो डायग्नोस का मतलब की बात करें तो इसका मतलब क्या हो गया, पहचानना, ठीक है, पिन पॉइंट करना, तो ये आप सबको पता है, ठीक है, एंड यानी डिफाइन करना कोई चीज़, डिटरमाइन करना, निर्धारित करना और डिस्टिंग्विश भी कर सकते हैं। That's a very very important point. Distinguish कैसे कर सकते हैं, देखिए जैसे कि हमारे पास दस बच्चे हैं, ठीक है, दस में से छः बच्चों को अच्छे से समझ आ रही है, प्रॉपर चल रहे हैं वो, ठीक है, अच्छे अच्छे मार्क्स लेके आ रहे हैं, कंपिटेंसी प्रॉपर डेवलपमेंट हो रही है उनके अंदर, ठीक है। अब कुछ चार बच्चे हैं, ठीक है, इसमें से दो बच्चे जो हमारे हैं, ठीक है, उनको कैलकुलेशन से में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, ठीक है, और दो बच्चे ऐसे हैं जिनको कंसेप्ट की समझ नहीं आ रही, तो हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं इन बच्चों को एक दूसरे से इस टेस्ट की हेल्प से कर सकते हैं ना। तो वही आगे कि डायग्नोस से हम डिस्टिंग्विश भी कर सकते हैं चीज़ों को, उनमें अंतर पता कर सकते हैं क्या डिफरेंस है, कहाँ पे इनके बीच में गैप आ रहा है, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका डायग्नोस का मतलब, लिख सकते हो आप इसको भी। अब यहाँ पे इसका थोड़ा सा आप जो है वो एक्सप्लेनेशन लिख दोगे कि ये एक ऐसा टाइप का असेसमेंट होता है, आंकलन, कि given at the beginning of the instruction, कि इंस्ट्रक्शन यानी जब आप इंस्ट्रक्शंस देते हो बच्चों को पढ़ाना शुरू करते हो तो उससे पहले आप इसको कंडक्ट करते हो। एंड इसका एम यही रहता है कि आपको पहचानना है बच्चे की स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या है, नॉलेज उसकी, स्किल्स, ठीक है, कहाँ पे वीक है वो, कहाँ पे स्ट्रॉन्ग है वो, लर्निंग डिफिकल्टीज क्या क्या आ रही हैं उसको, गैप्स क्या क्या आ रहे हैं हमारे करिकुलम एरियाज के अंदर, कौन सा बच्चा आगे जा रहा है, कौन सा बच्चा बच्चा जो है वो पीछे रह रहा है, ये सारा हम यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। And helping them to overcome through, और हम हेल्प करते हैं उनकी जो भी उनको लर्निंग डिफिकल्टीज आ रही है, जो भी उनके एरियाज वीक हैं, ठीक है, उस एरिया को कम करने में या उस एरिया से बाहर निकलने में हम उनकी हेल्प करते हैं थ्रू डाई सॉरी रेमेडियल टीचिंग। कैसे करेंगे हम, रेमेडियल टीचिंग करके, यानी उपचारात्मक शिक्षण करके।
जैसे आपको पता चल गया कि बच्चे को जो है वो कैलकुलेशंस नहीं आ रही, तो आप क्या करोगे, उसको कैलकुलेशंस प्रैक्टिस करवाओगे विद एग्जाम्पल्स के साथ, ऑडियो वीडियो एट एड्स का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा रेमेडियल टीचिंग। अब यहाँ पे लिखा हुआ है इसके अंदर सारी की सारी गतिविधियाँ आती हैं हमारी जिसमें हम मापन करते हैं, यानी मेज़र तो करना जरूरी है ना, हमको कैसे पता चलेगा कि बच्चे को दिक्कत आ रही है, तो सबसे पहले मेजरमेंट करेंगे, फिर उसका इंटरप्रिटेशंस करेंगे, एरियाज यानी उसका हम एक टाइप का आप ऐसे समझ लो उसका अंडरस्टैंडिंग करेंगे, समझेंगे, एनालिसिस करेंगे कि क्यों बच्चे को दिक्कत आ रही है, ठीक है। And that help to identify the lagging of growth of a child. तो इससे हम पता कर सकते हैं कि बच्चे की ग्रोथ जो है वो क्यों नहीं हो पा रही है, बच्चा जो है बाकी बच्चों के लेवल का क्यों नहीं सीख पा रहा। तो that all comes under diagnostic test. उसके बाद आपको क्या करना है, दो डेफिनेशंस लिखनी है, वो बहुत सरल यहाँ पे डेफिनेशंस लिख रखी है यहाँ पे। सबसे पहले पेन, ठीक है, और दूसरा आपका स्टेडोला। अब देखो पेन ने क्या बोला, इन्होंने बोला Diagnostic Test जो है undertakes to provide a picture of strength and weakness, मतलब हम इस टेस्ट को कंडक्ट करते हैं और ये हमें एक कंप्लीट पिक्चर प्रोवाइड करता है बच्चे की स्ट्रेंथ और वीकनेस के बारे में। सिंपल रख लोगे, कुछ नहीं है इसमें। तो diagnostic test undertakes to provide a picture of strength and weaknesses, उसकी क्या क्या स्ट्रेंथ है, क्या क्या कमजोरी है, ये हमें सारी चीज़ें यहाँ पे पता चल जाती हैं और ये हमें प्रोवाइड करता है कौन, Diagnostic Test. सेकंड आप कर लेना स्टेडोला, इन्होंने क्या बोला, और diagnostic test is developed to identify specific strength, कुछ विशेष स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करने के लिए और वीकनेस को आइडेंटिफाई करने के लिए, जो भी हमारे उसके स्किल्स के अंदर हो सकती हैं या रीडिंग्स के अंदर या अरिथमेटिक के अंदर जो उसको आ रही हैं, कमजोरियाँ कौन कौन सी हैं उसकी और स्ट्रेंथ कौन कौन सी है उनकी, उनको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और जो टेस्ट उसके लिए डेवलप किया जाता है डायग्नोस करने के लिए या उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, उसको हम बोल देंगे Diagnostic Test. तो ये स्टेडोला ने बोला था। अब इसके फंक्शंस कर लोगे आप, करने होंगे तो कर लेना, नहीं करने होंगे तो छोड़ देना। देखो आप फंक्शन मतलब काम या कार्य क्या है इसके, ठीक है। तो करिकुलम एम्फेसिस, किस पार्ट पे हमको ज़्यादा फोकस करना है, हमें डायरेक्ट करता है ये, ठीक है। अब बच्चे को लीनियर इक्वेशन समझ नहीं आ रही अच्छे से, ठीक है, तो हम उसी पे ज़्यादा फोकस करेंगे, तो ये हेल्प करेगा हमारी टू डायरेक्ट करिकुलम एम्फेसिस कि किस पाठ्यक्रम के कौन से हिस्से पे ज़्यादा आपको बढ़ावा देना है, जोर देना है, फोकस करना है। To provide educational guidance to people, yes, बच्चों को भी गाइडेंस दी जाएगी, यस, क्यों, अब बच्चे को पता चल जाएगा कि हाँ तुम्हारा ये एरिया वीक है, तुम इस एरिया के अंदर वीक हो, ठीक है, अच्छे से नहीं कर पा रहे हो, तो हम उसको थोड़ा गाइडेंस भी देंगे कि आप इस पर फोकस करो। To stimulate learning activities of peoples, अब जब बच्चों को पता चलेगा कि हाँ हम इस एरिया के अंदर वीक हैं, तो वो भी ट्राई करेंगे उन चीज़ों को सीखने की, है ना। तो इससे क्या होगा कि स्टिमुलेट, स्टिमुलेट मतलब कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिससे हमारे अंदर कोई एक्शन जनरेट हो जाए, ठीक है, तो कहीं ना कहीं आपको एक्टिवेट कर रहा है ये। जब आपको पता चलेगा कि हाँ मेरा ये एरिया वीक है, ठीक है, तो मेरे को उस पर फोकस करना है, तो बच्चे क्या करेंगे, शिक्षण का सॉरी अधिगम करेंगे, सीखेंगे।
To direct and motivate administrative and supervisory efforts, ये भैया क्या उनको भी ये मोटिवेट करता है कि हाँ हमें अपने बच्चों के प्रति कुछ सोचना चाहिए, ये जो बच्चे पीछे रह रहे हैं इनको डिफिकल्टीज आ रही हैं, हमको इनको दूर करना है, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ Diagnostic Test कर सकते हो आप। प्री टेस्ट हो गया जिसमें हम कंटेंट और एबिलिटीज़ का एनालिसिस करते हैं, बच्चे का पता करते हैं कहाँ पे उसकी एबिलिटीज़ कौन कौन सी हैं, कौन कौन से कंटेंट में उसको दिक्कत आ रही है। सेल्फ असेसमेंट, सर्वे का आंकलन करना, ठीक है। आइडेंटिफाई स्किल्स एंड कॉम्पिटेंसीज, ये वही हो गया। डिस्कशन बोर्ड रिस्पॉन्सेस हो गए, इंटरव्यूज़ वगैरह भी आप जो है वो यहाँ पे कंडक्ट कर सकते हो to diagnose the learning difficulties. अब ये लिखना होगा तो लिख देना, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है ये। अब आता है Construction of Diagnostic Test, जो कि आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पे स्टैंडर्डाइज टेस्ट होते हैं कुछ, तो इसके बारे में मैंने पहले भी बताया लास्ट वीडियो के अंदर, वो भी आप देख सकते हो। टीचर मेड टेस्ट भी होते हैं, जो कि टीचर जो है according to the specific need of the child या स्टूडेंट, उसके हिसाब से बनाता है कि मेरे को क्या असेस करना है, किस चीज़ का पता करना है, कौन सी चीज़ डायग्नोस करनी है, तो टीचर फिर उस हिसाब से बना सकता है एक टेस्ट, तो वो आ जाएगा टीचर मेड Diagnostic Test। अब इसके Steps क्या होंगे Construction of Diagnostic Test, कि जब भी हम नैदानिक परीक्षण जो है इसका कंस्ट्रक्शन करेंगे, निर्माण करेंगे, तो क्या क्या Steps आपको सीढ़ियाँ फॉलो करनी है। तो सबसे पहली सीढ़ी होती है कि आपको डिफाइन करना है पर्पस क्या है और ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे आपके टेस्ट के। That the first point. Second में आप एनालाइज करोगे कंटेंट, कंटेंट को आप इसमें छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड कर दोगे पार्ट्स के अंदर। फिर लर्निंग डिफिकल्टीज को आइडेंटिफाई करोगे कि बच्चों को क्या क्या डिफिकल्टी आ रही है। फिर डायग्नोस्टिक क्वेश्चंस जो है वो आप तैयार करोगे, ठीक है। जैसे उसको लीनियर इक्वेशन नहीं समझ आ रही तो आप लीनियर इक्वेशंस के ऊपर ही जो है वो क्वेश्चंस तैयार करोगे। आपके क्वेश्चंस कौन कौन से होंगे, शॉर्ट आंसर, लॉन्ग आंसर, ठीक है, essay type, multiple choice, true false, problem solving. Prepare the blueprint तैयार करोगे आप। ब्लूप्रिंट जैसे आप एक मकान बनाते हो तो आपका एक मैप बन जाता है, नक्शा, ठीक है, फिर उसी हिसाब से आप जो है वो घर बनाते हो। तो इन द सिमिलर वे में एक ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है, ठीक है, जो कि फिर आपको बताता है कि कौन सा क्वेश्चन, यानी बैलेंस रख के चलना है चीज़ों को, किस सेक्शन के कितने क्वेश्चंस होंगे, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस कितने होंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग क्वेश्चंस कितने होंगे, डेली जो लाइफ के रिलेटेड यानी डे टू डे प्रॉब्लम जो आ रही हैं उसको, उनको सॉल्व करने के जो क्वेश्चंस होंगे वो कितने होंगे। Develop clear and unambiguous question होने चाहिए कि जो भी आप लैंग्वेज वगैरह यूज़ करोगे वो आपकी सिंपल होनी चाहिए, बच्चे के अंडरस्टैंडेबल होनी चाहिए बच्चे को, ठीक है। एंड अनएम्बिग्यूस क्वेश्चन होने चाहिए कि बीच में मतलब आपको बड़े ज़्यादा वेग सेंटेंसेस यूज़ नहीं करने हैं एंड ओवरलैपिंग नहीं होनी चाहिए। उसके बाद पायलट टेस्टिंग एंड रिफाइनमेंट। अब देखो पायलट टेस्टिंग क्या होती है, क्या जब भी कोई जैसे आप एक वैक्सीन बनाते हो क्या डायरेक्टली उसको ह्यूमन पे इंजेक्ट कर देते हो, इंप्लीमेंट कर देते हो क्या? नहीं, पहले उसका ट्रायल होता है एक। तो इन द सिमिलर वे में जब भी हम एक Diagnostic Test तैयार करेंगे तो हम पहले पायलट टेस्टिंग करेंगे। पायलट टेस्टिंग में आप two day, sorry, two to five students पे उसको आप अप्लाई करते हो, फिर उसका रिजल्ट देखते हो कि क्या ये इस डिफ़िकल्टी को डायग्नोस करने में हेल्प कर रहा है कि नहीं। अगर वो कर रहा है तो ठीक है, अगर नहीं कर रहा है तो फिर हम उसमें थोड़ा रिफाइनमेंट करेंगे, ठीक है, उसमें सुधार लेके आएँगे, चेंजेस करेंगे थोड़ी।
फिर अगर ठीक है डन हो गया, चेंजेस कर दी, फिर आप उस टेस्ट को एडमिनिस्टर करोगे अभी बच्चों में, ठीक है, या बच्चों के ऊपर अप्लाई करोगे। बाद में बच्चों का रिजल्ट जो है उसको एनालाइज करोगे, इंटरप्रेट करोगे। फिर इंटरप्रेट करने के बाद आप हाइपोथेसिस वगैरह, ये तो आप नीचे आ जाएगा। टेस्ट को एनालाइज कर लिया, उसके बाद आप देखोगे कि क्या क्या डिफ़िकल्टीज आ रही हैं, आपको पता चल जाएंगी, अच्छा यहाँ यहाँ पे इसको दिक्कत आ रही है, ठीक है, तो ये सच्ची में नहीं कर पा रहा, तो अभी आप उसको रेमेडियल टीचिंग जो है वो प्रोवाइड करोगे। और रेमेडियल टीचिंग में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कौन सा मेथड होगा आपका पढ़ाने का, कैसे आप पढ़ाओगे, ठीक है, and then follow up testing, that is a very important point again. यहाँ पे क्या होता है देखो, अभी आपने उसको रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड करी, ठीक है, रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड करी, तो अभी आप देखोगे कि जो इसका यहाँ पे रिजल्ट आया था, जैसे उसने कुछ बच्चे थे जिनके मार्क्स ट्वेंटी मार्क्स आ रहे थे सिक्सटी में से, पांच बच्चे थे, तो अभी यहाँ पे आप फॉलोइंग अप टेस्ट कंडक्ट करोगे जिसमें आप देखोगे कितना इंप्रूवमेंट हुआ, क्या सच्ची में जो हमने आइडेंटिफाई करी डिफ़िकल्टी, क्या उसमें कुछ सुधार आया आफ्टर प्रोवाइडिंग रेमेडियल टीचिंग कि नहीं आया। अगर सुधार आया है तो ठीक है, फिर ट्राई करोगे आप, अगर नहीं आता है सुधार तो फिर आप मेथड चेंज करोगे, अगेन आप रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड करोगे, ठीक है। और बाद में आएगा रिकॉर्ड एंड मॉनिटर प्रोग्रेस। तो ये जो हमारा रिकॉर्ड रहेगा यहाँ का, जैसे मैंने बता दिया ट्वेंटी मार्क्स लेके आ रहा है, तो ये आपके पास एक रिकॉर्ड की तरह काम करता है। क्यों? देखो इन फ्यूचर जब आप ओवर द टाइम बच्चा आगे जाएगा, ठीक है, क्लासेस के अंदर या ड्यूरिंग द कोर्स आगे आगे बढ़ेगा, तो हम कंपेयर कर सकते हैं कि बच्चे की प्रोग्रेस कितनी हुई, ठीक है। जैसे कि पहले उसके ट्वेंटी मार्क्स आ रहे थे या बहुत ज़्यादा वीक था, वो कैलकुलेशन अच्छे से नहीं कर पा रहा था या कुछ भी है, उसको डिफिकल्टी आ रही थी, तो उसमें कितना इंप्रूवमेंट आ रहा है वो भी हम यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे आपके आ जाएंगे steps of construction of diagnostic test. Simple है, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। आप इनको कोरिलेट कर सकते हो, ठीक है। पर्पस के बाद कंटेंट, कंटेंट के बाद learning difficulty identify, diagnostic question आ जाएंगे, ब्लूप्रिंट तैयार करा, उसके बाद आपका क्वेश्चंस वगैरह कैसे होंगे, क्लियर लैंग्वेज वगैरह, पायलट टेस्टिंग आ जाएगा, टेस्ट को एडमिनिस्टर करोगे बच्चों पे अप्लाई, देन एनालाइज करोगे रिजल्ट, रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड करोगे, फॉलो अप टेस्टिंग मैंने बता दिया क्या होती है, ठीक है, एंड देन आपका रिकॉर्ड एंड मॉनिटर प्रोग्रेस। उसके बाद देखो एक्सप्लेनेशन वही लिखी हुई है, purpose and objective, sorry objective आप जो है वो डिफाइन करोगे यहाँ पे। तो clearly specify areas of mathematics the diagnostic will cover, कि Diagnostic Test क्या कवर करने वाला है वो आपको एरिया स्पेसिफाई करने हैं, जैसे अलजेब्रा हो गया, ज्योमेट्री हो गया, अरिथमेटिक हो गया, linear equation, so on so on so on. Objective क्या है आपके टेस्ट के, वो आपको सेट करने हैं, जैसे क्या आइडेंटिफाई करना है, जैसे misconceptions, prerequisite knowledge, understanding problem solving abilities. तो ये आप ऑब्जेक्टिव जो भी आपका उद्देश्य है टेस्ट का वो यहाँ पे आप सेट करोगे। देन कंटेंट का एनालाइज करोगे, ठीक है, विश्लेषण करोगे, सब्जेक्ट को जो है ब्रेक डाउन करोगे इन द स्मॉलर पार्ट, या इनटू स्मॉलर पार्ट्स, और की एरियाज क्या क्या है उनको आइडेंटिफाई करोगे, जैसे concept, skills, potential areas student might struggle, कि इनमें इसको दिक्कत आ सकती है। देन आएगा आइडेंटिफाई लर्निंग डिफिकल्टीज। तो यहाँ पे आप स्पेसिफाई करोगे लर्निंग डिफिकल्टीज जो कि आप डायग्नोस करना चाहते हो, ठीक है। फिर आप जो है डेटा कलेक्ट करोगे फ्रॉम प्रीवियस असेसमेंट और क्लास एक्टिविटीज़। देखो आपको कैसे पता चलेगा कि बच्चे को डिफ़िकल्टी आ रही है, कैसे चलेगा? पहले उसके पुराने पेपर देख लो उठा के, क्लास टेस्ट देख लो उठा के, उसका क्लास में रिस्पॉन्स कैसा है उसी से पता चलेगा। कोई क्विज अटैम्प्ट करा है उसने, उसका रिजल्ट देखो, तो वही पुराना जो डेटा है आपके पास पड़ा हुआ है, ठीक है, जो आपने असेसमेंट करी हुई है क्लास के अंदर, टेस्ट लिए हुए क्लास टेस्ट, वो वाला डेटा आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। फिर आप देख सकते हो अच्छा बच्चे को यहाँ पे दिक्कत आ रही है। देन आएगा फ्रेम डायग्नोस्टिक क्वेश्चंस, आप यहाँ पे फ्रेम करोगे, ठीक है। तो टाइस डिज़ाइन करोगे आप टेस्ट आइटम, जैसे MCQ, short answer, essay type questions, true false, problem solving questions. तो यहाँ पे आप एक डायग्नोस्टिक क्वेश्चंस कैसे रहेंगे आपके वो फ्रेम करोगे। देन आप एक ब्लूप्रिंट तैयार करोगे, ठीक है, जिसमें आप क्या रखोगे कि किस सेक्शन के कितने क्वेश्चंस होंगे और एमसीक्यू कितने होंगे, शॉर्ट आंसर कितने होंगे, एसे टाइप कितने होंगे, ट्रू फॉल्स कितने होंगे। यहाँ पे आप एक ब्लूप्रिंट के माध्यम से वो सारी चीज़ें क्रिएट करोगे। देन आपका आ जाएगा क्लियर एंड अनएम्बिगुअस क्वेश्चंस होने चाहिए। वही आ गया कि लैंग्वेज आपकी एकदम सिंपल होनी चाहिए, बच्चों के समझने योग्य, कम्प्लेक्स वर्डिंग यूज़ नहीं करनी आपको, और आपको इंश्योर करना है कि जो भी आपका क्वेश्चंस वहाँ पे रहेंगे वो मिसकंसेप्शन को प्रॉपरली रिवील करे, यानी उस चीज़ के बारे में प्रॉपरली बताए हमें। ऐसा नहीं है कि ऐसा क्वेश्चन डाल दिया जो कि हमारे काम का ही नहीं है, जिससे हमें पता ही नहीं चल रहा है कि सच्ची में बच्चे को इस फील्ड के अंदर दिक्कत आ रही है कि नहीं। तो आपका जो भी क्वेश्चंस होंगे वो ऐसे होने चाहिए कि जिससे हमें सच्ची में पता चले कि हाँ बच्चे को यहाँ पे दिक्कत आ रही है। उसके बाद आएगा पायलट टेस्टिंग एंड रिफाइनमेंट। ये मैंने आपको बता दिया कि जब भी हम, अ, मास यानी, अ, पूरे बच्चों में अप्लाई करने से पहले हम थोड़े से बच्चों में टेस्ट को अप्लाई करते हैं, ठीक है, स्मॉल ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स में, और रिजल्ट देखते हैं उनका कि क्या सच्ची में ये टेस्ट जो है वो आइडेंटिफाई कर पाएगा जो हम चाहते हैं, ठीक है। अगर नहीं कर पाएगा तो हम उसको रिफाइन करेंगे, लेकिन अगर हाँ ठीक है कर पाएगा तो हम उसको कंटिन्यू रखेंगे। तो वही लिखा है, अ, if test successfully diagnose the intended difficulties, कि जो हम सच्ची में डायग्नोस करना चाहते हैं क्या ये उसको सक्सेस, अ, सक्सेसफुली डायग्नोस कर पाएगा कि नहीं, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पे देखते हैं पायलट टेस्टिंग के अंदर, और रिफाइन करेंगे क्वेश्चंस को या टेस्ट स्ट्रक्चर को based on feedback and result के हिसाब से। जो भी हमारा पायलट टेस्टिंग का रिजल्ट होगा उसके हिसाब से हम क्वेश्चंस को रिफाइन करेंगे। अगर दिक्कत आती है, अगर नहीं है ठीक है कर रहा है वो प्रॉपरली आइडेंटिफाई करने में हेल्प कर रहा है तो हम उसको कंटिन्यू रखेंगे। देन आता है एडमिनिस्टर द टेस्ट। तो जब आप टेस्ट को एडमिनिस्टर करोगे तो यहाँ पे भी आपको कुछ चीज़ें माइंड में रखनी होती है, जैसे कि आपको कंफर्टेबल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना है बच्चों को, ठीक है, प्रॉपर सीटिंग अरेंजमेंट। वहाँ पे ध्यान रखना है कि बच्चे आपस में कंसल्ट ना करें ड्यूरिंग टेस्ट एक दूसरे के साथ। बच्चों को अगर कहीं पे दिक्कत आ रही है, कोई क्वेश्चन है वो समझ नहीं आ रहा कैसे क्या है, लैंग्वेज समझ नहीं आ रही, तो आपको उनको प्रॉपर क्लैरिफिकेशन जो है वो प्रोवाइड करनी है इफ़ नीडेड।
उसके बाद फुल अटेम्पटेशन इंश्योर करनी है, आपको इतना इंश्योर करना है कि हर एक बच्चा जो भी उसमें क्वेश्चंस दे रखे हैं वो सारे के सारे अटेम्प्ट करे। टाइम शेड्यूल जो है वो आपको स्ट्रिक्टली इन्फोर्स नहीं करना है, वैसे भी इसमें टाइम लिमिट नहीं होती है। और दूसरी चीज़ ये नहीं है कि हाँ बच्चे बिल्कुल ही बैठे रहें, बस इतना है कि उनको बोलना है कि सारे अटैम्प्ट करो और जितना जल्दी हो सके करो, वैसे टाइम लिमिट कोई नहीं है यहाँ पे। उसके बाद जैसे ही टेस्ट आपका फिनिश हो जाएगा तो केयरफुली आपको कलेक्शन करनी है आंसर शीट की। देन आ जाएगा नाइन्थ स्टेप, अब आप इनका रिजल्ट जो भी है उसका इंटरप्रिटेशन एंड एनालिसिस करोगे, तो इवेल्युएट करोगे टेस्ट का result, pattern of difficulty और एरर जो है वो आप आइडेंटिफाई कर ही लोगे कि क्या बच्चा कर रहा है, कौन सी गलतियां कर रहा है। जब हम एनालिसिस चार्ट देखें ना तो आपको समझ आ जाएगा। फिर वीकनेस डिफिकल्टी डायग्नोस होगी, हाँ ठीक है पांच बच्चे जो है वो बहुत ज़्यादा गलतियां कर रहे हैं या उनको इस चीज़ में डिफिकल्टी आ रही होगी। फिर ग्रुपिंग करोगे आप स्टूडेंट्स की बेस्ड ऑन कॉमन डिफिकल्टीज, ये मैंने आपको बता दिया। जैसे दो बच्चे जो है वो कैलकुलेशन में गलतियां कर रहे हैं, दो बच्चे जो है वो कंसेप्ट उनको क्लियर नहीं है, तो आप इनकी ग्रुपिंग कर दो। फिर इन ग्रुपिंग के हिसाब से आप अलग अलग जो है वो पर्सनलाइज्ड या टेलर्ड इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड करोगे, ठीक है। और देन आपका रेमेडियल टीचिंग आ जाएगा, वही कि डिज़ाइन करोगे आप रेमेडियल टीचिंग अकॉर्डिंगली, वही जो आपका रिजल्ट आया होगा या डिफ़िकल्टी आपने वहाँ पे देखी उसके हिसाब से आप रेमेडियल टीचिंग तैयार करोगे, डिज़ाइन करोगे। और टू एड्रेस आइडेंटिफाई डिफिकल्टीज, ये वही आ गया। यूज़ करोगे आप इंस्ट्रक्शनल मेथड्स लाइक जैसे पीयर ट्यूटोरियल हो गया, मतलब दूसरे बच्चों को बोल दोगे कि आपस में इसको पढ़ाओ, इसको सिखाओ, प्रैक्टिस करो, फोकस्ड ग्रुप हो गए, यानी फोकस्ड प्रैक्टिस बोलते हैं या फोकस्ड ग्रुप, और री टीचिंग करोगे आप। And then follow up testing, ये वही बताया मैंने, जैसे आपने रेमेडियल टीचिंग उनको प्रोवाइड कर दी, उसके बाद आप फॉलो अप टेस्ट जो है वो कंडक्ट करोगे ये देखने के लिए कि मिसकंसेप्शन जो बच्चों को थी क्या वो ठीक हुई कि नहीं, जिसमें उनको डिफ़िकल्टी आ रही थी क्या उसमें कुछ सुधार आया कि नहीं, तो दैट्स फॉलो अप टेस्टिंग। उसके बाद आ जाएगा हमारा next step last, that is a record and monitoring progress, कि बाद में हम जो भी हमारा रिजल्ट रहा यहाँ पे उसको हम रिकॉर्ड की तरह रख सकते हैं, ठीक है। और इससे हमें ये पता चलेगा जैसे जैसे ओवर द टाइम बच्चा आगे बढ़ेगा तो हम कंपेयर कर सकते हैं कि बच्चे में कितना इम्प्रूवमेंट आया, ठीक है। और मॉनिटर प्रोग्रेस ओवर टाइम, तो ये रहेगा आपका कंस्ट्रक्शन ऑफ किसका, Diagnostic Test. समझ आ गई अभी आपको, सिंपल है, कुछ नहीं है। Define the purpose and objective, उसके बाद रिजल्ट को, सॉरी एक सेकेंड, अब देखो यहाँ पे एनालाइज करेंगे कंटेंट को, ठीक है, आइडेंटिफाई कर लिया लर्निंग डिफिकल्टी को, उसके पुराने पेपर्स, असेसमेंट, रिकॉर्ड देख के। डायग्नोस्टिक क्वेश्चंस आप फ्रेम करोगे यहाँ पे, क्या शॉर्ट आंसर कितने होंगे, ऑब्जेक्टिव कितने होंगे, ब्लूप्रिंट तैयार कर दिया, ठीक है, ढांचा बना दिया कि हाँ इस प्रकार से आपका रहेगा पेपर्स, जो हमारा Diagnostic Test होगा वो या फिर जो भी क्वेश्चन पेपर है वो कितने हिस्सों में डिवाइड होगा, क्या क्या सेक्शंस होंगी, किस सेक्शन की क्या वेटेज रहेगी, वो सारा आप यहाँ पे ब्लूप्रिंट के अंदर लिखा होता है। और डेवलप करोगे क्लियर एंड अनएम्बिग्यूस क्वेश्चंस कि ओवरलैपिंग नहीं होनी चाहिए, सिंपल लैंग्वेज होनी चाहिए। पायलट टेस्टिंग दो से चार बच्चों पे आप करोगे, ठीक है, फिर उसके रिजल्ट के हिसाब से देखोगे, अगर रिजल्ट ठीक आता है हाँ ये आइडेंटिफाई कर सकेगा प्रॉपरली, अगर नहीं कर सकता है प्रॉपरली तो फिर हम उसको रिफाइन करेंगे, ठीक है। एडमिनिस्टर करोगे टेस्ट को, एनालाइज करोगे टेस्ट के रिजल्ट को, ठीक है, एंड then उसी के हिसाब से रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड करोगे आप। फिर फॉलो अप टेस्टिंग करोगे ये देखने के लिए कि क्या रेमेडियल टीचिंग से कोई सुधार आया कि नहीं। फिर आपका record and monitor progress, done. अब आ जाओ इसके यूजेस। तो यूजेस आप कर ही लोगे, जो भी ऊपर बताया वहीं से आपको यूजेस निकाल लेने हैं सारे कि इसके क्या उपयोग हैं। देखो पहले तो हमने देखा आइडेंटिफाई लर्निंग गैप्स, यस, इससे हम जो है वो पता कर सकते हैं कि हमारी क्लास के अंदर कौन से बच्चे पीछे रह रहे हैं, कौन से बच्चे आगे हैं। तो यही लिखा हुआ है, help teachers pinpoint specific areas where student are struggling, weak, face difficulty. कौन कौन से एरिया के अंदर उसको डिफिकल्टी आ रही है, किसको, बच्चे को। टेलर इंस्ट्रक्शन आ गया, अब हमने बच्चे को आइडेंटिफाई कर लिया, अभी हम बच्चे के हिसाब से जो है वो अपने टीचिंग मेथड्स, अपने लेसन्स डिज़ाइन कर सकते हैं। यस, कौन करेगा ये, टीचर। उसके बाद देखो यहाँ पे मेजर प्रायर नॉलेज, बच्चे का पूर्व ज्ञान है उस चीज़ के बारे में बच्चे को पहले कितनी नॉलेज है, मेजर कर सकते हैं, माप कर सकते हैं, यस। तो assess what students already know about the topic, इससे बेस लाइन प्रोवाइड होती है, सॉरी ये हमें बेस लाइन प्रोवाइड करता है, जैसे होता है ना एक बेस नींव, कि हम जब कोई नया कंसेप्ट पढ़ा रहे हैं तो उस चीज़ के बारे में बच्चे को पहले कितना पता है, ठीक है। तो फिर टीचर भी उस हिसाब से आगे पढ़ाएगा। अगर बिल्कुल ही नहीं पता है तो टीचर बेसिक से पढ़ाएगा, अगर उसको थोड़ा बहुत आता है तो टीचर उसी हिसाब से जो है वो अपना स्टार्ट करेगा नया कंसेप्ट। अब monitor progress, yes, over the period of time बच्चे के अंदर कितनी इंप्रूवमेंट्स आ रही हैं कर सकते हैं, ऊपर बताया, यस। तो track students development over time, allow teachers to adjust teaching methods as necessary, मतलब जैसे जैसे ज़रूरी है अपना वो मेथड्स भी चेंज कर सकता है टीचर, ठीक है। ग्रुप स्टूडेंट्स आगे, ये मैंने आपको बताया था, ग्रुपिंग कर सकता है, यस, कौन से बच्चों को किसमें दिक्कत है उनके ग्रुप बना के फिर उनको पर्सनलाइज्ड या फिर टेलर्ड इंस्ट्रक्शन टीचर दे सकते हैं, यही लिखा हुआ है यहाँ पे। Teacher can use diagnostic test to form ability based group, ये वही आ गया, बच्चों की कितनी योग्यता है उसके हिसाब से ग्रुप बना देगा वो, कौन सा बच्चा कैलकुलेशन में वीक है, कौन सा बच्चा कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं है, फिर डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन जो है वो टीचर दे पाएगा। अब देखो यहाँ पे एड इन फॉर्मेटिव असेसमेंट, अब ये फॉर्मेटिव असेसमेंट का भी टूल की तरह काम करता है, क्योंकि यहाँ पे बच्चे को भी फीडबैक मिलेगा, टीचर को भी फीडबैक मिलेगा। बच्चे को कैसे मिलेगा, बच्चे को पता चल जाएगा मेरा कौन सा एरिया वीक है, टीचर को कैसे मिलेगा कि टीचर का मेथड शायद इफेक्टिव नहीं है, ठीक है। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट आप सबको पता है क्या होती है, जो हमारी ड्यूरिंग द कोर्स चलती है, यानी आपका अभी तक कोर्स कंप्लीट नहीं हुआ है। और एक सुमेटिव होती है जो कि एंड ऑफ द कोर्स होती है, जो कि आपके फाइनल एग्जाम। अब यहाँ पे क्या होगा, देखो diagnostic test serve as a part of formative assessment, allowing continuous feedback, yes, and during learning process. इससे क्या होगा, कंटिन्यूस फीडबैक मिलेगा टीचर के साथ साथ स्टूडेंट्स को भी, कौन से एरिया वीक्स हैं, कहाँ पे आपको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। इन्फॉर्म पेरेंट्स, अब देखो बच्चे की प्रोग्रेस, बच्चा क्या सीख रहा है, तो हम उसके जो भी बच्चे ने गेन करा, कहाँ पे एरिया वीक है, हम पेरेंट्स को बता सकते हैं। तो वही लिखा है diagnostic test result provide valuable information for parent teacher discussion. Yes, कि बच्चे की प्रोग्रेस क्या है, कौन कौन से एरियाज पे बच्चे को ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, आपको भी अटेंशन देने की ज़रूरत है, बता सकते हैं, यस। अब देखो यहाँ पे सपोर्ट करिकुलम डिज़ाइन, यस, हम अपने करिकुलम को भी उस हिसाब से बना सकते हैं फिर, है ना। तो अपने करिकुलम को हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे रिफाइन कर सकते हैं, एंड कौन सा पार्ट जो है करिकुलम का उसको ज़्यादा रिवीजन की ज़रूरत है या चेंज करने की ज़रूरत है या अपडेट करने की ज़रूरत है। देन आएगा डेवलपमेंट या डेवलप पर्सनलाइज्ड लर्निंग प्लान, ये वही आ गया, व्यक्तिगत टीचिंग यानी शिक्षण के प्लान बना सकते हो आप बच्चे के हिसाब से। तो diagnostic test result, teacher can create personalised learning plan, tailored instruction to e teach होगा ये, to teach student, to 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 teach नहीं होगा ये, ईच ही होगा। तो यहाँ पे देखो एक बार फिर से कि मैंने बता दिया पर्सनलाइज्ड लर्निंग प्लान का मतलब क्या होता है कि बच्चे की नीड के हिसाब से उसको क्या ज़रूरत है, कौन से एरिया पे उसको या वो वीक है, तो हम उस हिसाब से उसको पढ़ा सकते हैं ना, ठीक है। जैसे बच्चे को बेसिक नहीं आते तो हम बेसिक सिखाएंगे, तो वही तो है पर्सनलाइज्ड कि जब बच्चे की इंटरेस्ट के हिसाब से, उसकी नीड के हिसाब से टीचर जो है वो पढ़ाए, that is known as personalised teaching, यानी व्यक्तिगत शिक्षण। तो वही लिखा है कि teacher can create personalised learning plan बना सकता है। टेलर्ड इंस्ट्रक्शन का मीनिंग भी सेम होता है, to each student strength and weakness, मतलब हर एक बच्चे की स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है, उसके हिसाब से टीचर जो है वो पढ़ा सकता है अपने लेसन चेंज करके, अपनी मेथोडोलॉजी चेंज करके। उसके बाद आएगा आइडेंटिफाई स्पेशल नीड्स, तो कुछ बच्चों की स्पेशल नीड्स भी होती हैं, वो भी हम यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कुछ बच्चे लर्निंग डिसेबिलिटीज़ होती हैं कुछ बच्चों को, है ना, तो स्पेशल नीड्स भी होती हैं कुछ बच्चों की, वो भी हम यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इम्प्रूव स्टूडेंट मोटिवेशन, यस, बच्चों के अंदर अभिप्रेरणा आएगी, यस आएगी, क्यों आएगी, अब मेरे को पता चल गया मेरे को ये एरिया वीक है, तो बच्चा ट्राई करेगा ना कि मेरे को यहाँ पे फोकस करना है। तो student understand their areas of weakness, feel motivated to focus on those areas and try करेंगे उनको इम्प्रूव करने की।
उसके बाद देखो यहाँ पे provide future development, sorry predict future development, yes हम अंदाज़ा अनुमान लगा सकते हैं कि बच्चा किस फील्ड में आगे जाएगा। अब बिल्कुल ही मैथ के अंदर बेसिक नहीं आ रहे उसको, ठीक है, वीक है, वो अच्छे से नहीं कर पा रहा, तो हम कर सकते हैं कि ठीक है इसको आगे जाके थोड़ा मैथ पे ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। तो वही आ गया, या फिर किस फील्ड के अंदर ये अच्छा जा सकता है, तो जिस सब्जेक्ट में या जिस एरिया के अंदर बच्चा अच्छा होगा, तो वही आ गया। Diagnostic Test जो है वो provide insights into students potential success in future course, हम पता कर सकते हैं कि आगे जाके बच्चा क्या करेगा। उसके बाद प्लान रेमेडियल प्रोग्राम, तो लास्ट स्टेप भी यही होता था कंस्ट्रक्शन का कि अभी यहाँ पे हम रेमेडियल टीचिंग भी देंगे ना बच्चे को। अब हमने आइडेंटिफाई थोड़ी ना करना है कि हाँ बच्चे को पता चल गया हमें, सॉरी हमें पता चल गया कि बच्चे को कहाँ पे दिक्कत आ रही है। अब ऐसा थोड़ी ना कि उसको वहीं छोड़ देंगे, नहीं, हमें उसको ठीक भी तो करना है। तो ठीक करने के लिए जो आप टीचिंग करते हो ना, that is known as remedial teaching, यानी उपचारात्मक शिक्षण, याद रखना है। जैसे दवाई होती है ना, दवाई आपकी डायग्नोस हो गई बीमारी, तो उसके बाद इलाज भी तो करते हैं उसका, बीमारी का इलाज, जिसमें आपको रेमेडीज़ बताते हैं कि ये दवाई लो, ये लो, ये लो, वैसे करके हमें रेमेडियल टीचिंग भी तो देनी है उसको। तो वही आ गया कि रिजल्ट ऑफ Diagnostic Test का पता चला, तो ये गाइड करता है आपको कि कैसे आपको रेमेडियल प्रोग्राम तैयार करना है बच्चों के लिए, एंड किस बच्चे को एडिशनल सपोर्ट की ज़रूरत है, कैसे आपको पढ़ाना है आगे जाके, कैसे आप अपना मेथड चेंज करोगे। So that's all about the uses of Diagnostic Test in mathematics. बस किसी के भी रेफरेंस में लिख लो आप। उसके बाद आ जाएगा अभी आपका example of Diagnostic Test in mathematics. कुछ नहीं है इसमें, सिंपली झूठी लिख देना Construction of Diagnostic Test in linear equation. अपना झूठी एक स्कूल का नाम लिख दो, government model middle school ABC. Linear equation topic रहेगा हमारे यहाँ पे कि बच्चों को लीनियर इक्वेशन में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, अभी आप उनका एक टेस्ट लोगे ये पता करने के लिए कि बच्चों को कहाँ कहाँ पे दिक्कत आ रही है। यहाँ पे लिख देना name of the student, class seven section A, लिख दिया डेट, इंस्ट्रक्शंस लिख देना थोड़ी सी, तो कुछ नहीं है, रटना कुछ नहीं है आपने यहाँ से, बस समझ लो थोड़ा सा। जो भी पेपर में लिखा होता है, क्या क्या लिखा होता है पेपर के ऊपर, यही लिखा होता है, सारे क्वेश्चंस कंपलसरी है। पेपर जो है वो लिखा होता है ना, question paper is divided into three sections, आपके बीएड में भी लिखा होता है, तो यहाँ पे सिक्स सेक्शंस में डिवाइडेड है। आपको पेपर करते समय ज़्यादा गंदगी नहीं डालनी है, ठीक है, मतलब शीट पे। और अगर आपको जगह कम पड़ रही है कैलकुलेशंस के लिए तो आप एक्स्ट्रा शीट ले सकते हो, तो यही तो होती है इंस्ट्रक्शंस। उसके बाद टाइम लिमिट कोई नहीं है, बट स्टिल आपको सारे क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं और जितनी जल्दी कर सकते हो उतनी जल्दी करने हैं, ठीक है। और गुड लक टू एवरीवन, ये आपका आ जाएगा इंस्ट्रक्शन। और ऐसे करके लिखना, नीचे लाइन मार दो, देन आप अलग अलग सेक्शन डिवाइड कर लो, ठीक है। और यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, आप अपने हिसाब से इनको बना सकते हो, ठीक है। आपने सब पढ़ा हुआ है, लीनियर इक्वेशन उठा लो, जरूरी नहीं है यही वाला छापना है वहाँ पे, लीनियर इक्वेशन है, अलजेब्रा है, कुछ भी उठा लो, नंबर सिस्टम उठा लो। तो वहीं पहली सेक्शन ए आ जाएगी, यहाँ पे आप बेसिक कंसेप्ट के रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाएंगे। जैसे आपको जनरल फॉर्म लिखनी है लीनियर इक्वेशन की, वन वेरिएबल, सॉल्व करो इक्वेशन को, ठीक है। आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये इक्वेशन जो है वो लीनियर है कि नहीं है, और अपना रीज़न जो है तर्क बताओ।
सॉल्व फॉर एक्स, एक्स की वैल्यू निकालो, ये हो जाएगा सेक्शन ए। सेक्शन बी में क्या आएगा, सॉल्विंग लीनियर इक्वेशन आपको सॉल्व करनी है, तो ये आप देख लो, कुछ नहीं है इसमें। उसके बाद ये दो क्वेश्चन हो रहे हैं, आप अपने से ऐड कर लो और बना सकते हो आप इनको। सेक्शन सी में आएगा वर्ड प्रॉब्लम होती है ना, जैसे sum of number and nine जो है वो इतना है, नंबर क्या होगा, इसकी जगह पे क्या आएगा, इतना ये पढ़ लो थोड़ा, कुछ नहीं है इसमें, आप अपने से बना सकते हो। वैसे जैसे एज वाले होते हैं बहुत सारे क्वेश्चन, तो मैक्सिमम लीनियर इक्वेशन से निकल जाते हैं वो। ये पैरामीटर दे रखा है। अब ग्राफिक लीनियर इक्वेशन आ गई कि प्लॉट करो ग्राफ ऑफ द इक्वेशन, तो आपको इसमें से अगर कोई सेक्शन उड़ानी है तो उड़ा भी सकते हो, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चंस देख लेना, वैसे समझ आ गई आपको। सेक्शन ई की बात करें तो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन में आ जाएंगे कुछ क्वेश्चंस, और, और, और एफ सेक्शन आ जाएगी जिसमें रियल वर्ल्ड सिनेरियो में आपको अप्लाई करनी है लीनियर इक्वेशन का, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक कार रेंटल कंपनी चार्ज इतने पैसे लेता है पर डे का, इतना पर किलोमीटर का, और कुछ नहीं है इसमें, आपको लीनियर इक्वेशन बनानी है उसकी। तो रि-, मतलब रियल लाइफ के रिलेटेड क्वेश्चन आ गया ना ये, कहीं ना कहीं गाड़ी में जाते हो आप भी, तो ये आपकी आ जाएंगी कुछ सेक्शंस। नीचे आपने थोड़ा सा इसके बारे में लिख देना एंड में कि above questions based on simple equation of different forms. Yes, हमने देखा, कंसेप्ट देखा, सिंपल लीनियर इक्वेशन देखी, वर्ड प्रॉब्लम देखी, डे टू डे लाइफ के रिलेटेड सिनेरियो में क्वेश्चंस या लीनियर इक्वेशन का क्या उपयोग होता है वो देखा, and, uh, to test a range of skills related to linear equations, जैसे सॉल्विंग वन वेरिएबल इक्वेशन, ये भी देखा हमने, यस। इंटरप्रेटिंग वर्ड प्रॉब्लम्स, ये भी यस। ग्राफिक लाइंस देखा, और सॉल्विंग सिस्टम ऑफ इक्वेशन। तो ये सारी चीज़ें हम कोशिश करेंगे कि क्या बच्चा इनको कर पाता है कि नहीं कर पाता। डन, यही परीक्षण करने के लिए कंडक्ट करा हमने, yes. And to identify the areas where students may additional, where students may need, यहाँ पे नीड लिख दो आप, ठीक है, नीड एडिशनल सपोर्ट, कि यहाँ पे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन से एरियाज़ के अंदर बच्चों को एडिशनल सपोर्ट की नीड है। तो अगर बच्चे जैसे ग्राफिक लाइंस नहीं कर पा रहे हैं प्रॉपर उन क्वेश्चंस को, तो हम पता चल गया हमें, ठीक है, कि हाँ यहाँ पे दिक्कत आ रही है। उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द टेस्ट करोगे, सेम प्रोसेस वही पीछे वाला, क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट करोगे बच्चों को, फिर रिजल्ट आ जाएगा उसका, एनालाइज करोगे and, uh, arrange their causes, arrange करने आपको वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि क्या काजेज हो सकते हैं, बच्चे ने क्यों नहीं करा ये, और, uh, क्लासीफाई करोगे बच्चों को, आप लिस्ट बनाओगे बच्चों की जो एक जैसे मिस्टेक कर रहे होंगे या एक जैसी जिनको डिफिकल्टी आ रही है उनका आप अलग अलग से ग्रुप बना दोगे। And, uh, student committed similar mistake, ये वही आ गया, जैसे एक जैसी जो मिस्टेक बना रहे हैं उनका एक ग्रुप बना दो, दूसरों का एक ग्रुप बना दो जो अलग से मिस्टेक कर रहे हैं। देन आप क्या करोगे, टीचर जो है यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ हाइपोथेसिस जो है वो फॉर्मुलेट करते हैं कि बच्चे ने क्यों नहीं करा होगा ये, बच्चे को क्या दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ पे कुछ टीचर जो है वो अपने हाइपोथेसिस यानी अनुमान, अनुमानित तौर पे, अ, सोचता है। पहले उसने लिख दिया कि हो सकता है बच्चे अटेंटिव ना हो, और दूसरा आ गया कि हो सकता है बच्चों को मैथ जो है वो टफ लगता है, हो सकता है जो टीचर और स्टूडेंट है इनके बीच में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं चल रहा है, तभी बच्चे पूछने से डर रहे हैं या उनको समझ नहीं आ रही।
या फिर बच्चों ने जो है वो सफिशिएंट प्रैक्टिस नहीं करी थी, या हमारा टीचिंग मेथड सही नहीं है, तो कुछ ना कुछ तो हो सकता है ना। उसके बाद teacher had not improve the errors in checking work, कि जब वो बच्चों को कुछ होमवर्क दे रहा था या क्लास वर्क दे रहा था या फिर वहाँ पे क्वेश्चंस निकालने को बोल रहा था, हो सकता है टीचर ने वहाँ पे ध्यान से बच्चों के जो भी वर्क था जहाँ पे उन्होंने एरर करे थे वो शायद टीचर ने प्रॉपरली ठीक नहीं करे हैं। तो ये कुछ आप हाइपोथेसिस डेवलप करोगे। उसके बाद कुछ यहाँ पे क्वेश्चंस वगैरह कंस्ट्रक्ट करोगे कि कौन सी हाइपोथेसिस हमारी बेस्ट है, ठीक है, और बाद में उसका रिजल्ट देखोगे या फिर क्वेश्चंस का आंसर देख के करेक्ट हाइपोथेसिस सेलेक्ट कर लोगे, फिर उसी के हिसाब से आप रेमेडियल टीचिंग तैयार करोगे, देन आप उनको रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड करोगे, तो हो जाएगा आपका all about all about all about all about diagnostic test complete. ठीक है, कि आपने डायग्नोस कर दिया, लास्ट में यही रहता है कि आप रेमेडियल टीचिंग देते हो, ठीक है, उसको ठीक करने के लिए। बैरियर क्या क्या होती है Diagnostic Test की? रुकावटें, खेद, खेद नहीं बोलेंगे सॉरी, रुकावटें बोलेंगे। तो लिमिटेड स्टूडेंट पार्टिसिपेशन, यस, बहुत सारे बच्चे डरते हैं आने से, पार्टिसिपेट नहीं करते। एंजाइटी हो गया, स्ट्रेस, डर जाते हैं बच्चे कुछ क्या होने वाला है। कल्चरल एंड लैंग्वेज बैरियर हो सकती हैं, ठीक है। लिमिटेड डायग्नोस्टिक स्कोप है इसका, जैसे किसी को अगर दिमागी तौर पे हालत नहीं है ठीक, तो वो हम यहाँ पे डायग्नोस नहीं कर सकते, उसके लिए प्रॉपरली आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। टेस्ट डिज़ाइन इशू हो सकते हैं, जैसे आपने कहीं टेस्ट डिज़ाइन करने में गलती कर दी हो। कॉस्ट हो गया, ठीक है। मेंटेनिंग रिकॉर्ड इम्पार्शियलिटी, तो दैट्स आल्सो एक हो सकता है। कुछ बच्चों को हम बोलते हैं ना, मतलब टीचर जो है इम्पार्शियलिटी रखने में उसको होता है ना, पार्शियल, पार्शियलिटी नहीं करनी है, ठीक है। तो इम्पार्शियल रहने में या रखने में रिकॉर्ड को जो है वो यहाँ पे थोड़ी दिक्कत आ सकती है। Faulty method of data collection, जो आपने डेटा कलेक्ट करा हो सकता है आपने गलत करा हो। And will power and patience of teacher, ये कुछ फैक्टर्स हैं या बैरियर है, नहीं करनी होगी तो मत करना। उसके बाद आ जाओ अभी आप प्रिपरेशन ऑफ Diagnostic chart। अब Diagnostic chart, अगर आपने Diagnostic Test जो है वो अच्छे से समझ आ गई होगी ना, तो अभी आप चार्ट बनाओगे एक, बस कुछ नहीं है, चार्ट बनाओगे। चार्ट में लिखा होगा, कुछ नहीं लिखा होगा कि बच्चे ने क्या क्या गलतियाँ करी, ठीक है, और टाइप ऑफ एरर कौन सा है, जैसे कंसेप्ट समझ नहीं आई, कैलकुलेशन में गलती करी, वो लिखोगे। डिस्क्रिप्शन लिखोगे थोड़ा सा आप कि क्यों करी होगी, काजेज लिख दोगे, बाद में अपने रेमेडियल एक्शन बताने हैं। तो उसी को जब हम चार्ट की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं ना, तो वो बन जाता है हमारा Diagnostic chart, या जिसको Error Analysis Table भी कहते हैं। अब यहाँ पे लिखा है a Diagnostic chart और Error Analysis Table in mathematics help करता है हमारी पहचानने में, कैटेगराइज करने में कौन कौन से कॉमन एरर जो है वो बच्चे प्रॉब्लम सॉल्व करते समय कर रहे हैं। दैट्स अ पॉइंट, ठीक है। तो ये अगर हम चार्ट की फॉर्म में बताएँगे या टेबल की फॉर्म में बताएँगे तो बन जाएगा हमारा Diagnostic chart, कुछ नहीं है इसमें। उसके बाद a Diagnostic chart can be use to track, क्या ट्रैक करने के लिए, कौन कौन से एरर कर रहे हैं बच्चे, जैसे बच्चों को कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं है, बच्चे कंप्यूटेशन में गलती कर रहे हैं या कैलकुलेशन में गलती कर रहे हैं, फ्रीक्वेंसी ऑफ एरर कितनी बार कर रहे हैं, जैसे एक बच्चा है वो दस बार सेम रिपीट कर रहा है मिस्टेक, क्यों कर रहा है वो हम यहाँ पे लिखेंगे। एंड पॉसिबल कॉजेज़ क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है। और अलो करते हैं teachers to tailor instructions and provide targeted remediation. मतलब टीचर को ये हेल्प करेगा बाद में कि टीचर बाद में अपनी इंस्ट्रक्शन फिर उसी हिसाब से डिज़ाइन करेगा, उसी हिसाब से अपना टीचिंग मेथड डिज़ाइन करेगा, वो उसी हिसाब से अपना लेसन प्लान तैयार करेगा, ठीक है, और बाद में रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड करेगा उस चीज़ को या उस डिफ़िकल्टी को दूर करने के लिए। अब Steps की बात करें तो लर्निंग एरिया को पहले आप आइडेंटिफाई करोगे, ठीक है। जो भी स्पेसिफिक एरिया है, मैथमेटिकल कंसेप्ट है, जहाँ पे बच्चों को जो है वो where students often struggle, student struggle, इसको काट दो आप, ठीक है। मतलब जहाँ पे बच्चों को स्ट्रगल या बच्चे स्ट्रगल कर रहे हैं, जैसे लीनियर इक्वेशन है, ज्योमेट्री है, फ्रैक्शन है एटसेट्रा, वो सबसे पहले आप क्या करोगे, स्पेसिफाई कर दोगे। आइडेंटिफाई कर लिया आपने, ठीक है। अब आइडेंटिफाई करने के लिए भी आप क्या करोगे, कुछ ना कुछ तो आपको देखना पड़ेगा ना। तो वही आ गया गैदर स्टूडेंट्स वर्क सैम्पल्स, तो बच्चों के वर्क सैम्पल जो है वो आप लेके आओगे, ठीक है। Collect a set of problem solve by students, जैसे बच्चों के होमवर्क देख लिया कि बच्चे ने वहाँ पे कितनी गलतियाँ करी, क्विजेस देख लो, Diagnostic Test का रिजल्ट जो ऊपर करा उसी का रिजल्ट देख लो कि बच्चे ने क्या क्या गलतियाँ करी, क्लास वर्क हो गया, क्लास में उसका रिस्पॉन्स कैसा है, क्लास में क्विज लिया आपने, कंपटीशन लिया, वहाँ पे क्या कर रहा है वो, डन, क्लास टेस्ट कंडक्ट करा, उसके हिसाब से आप जो है वो डेटा जो है वो वर्क सैंपल कलेक्ट करोगे। फिर आप एनालाइज करोगे एरर को, क्या करोगे, एनालाइज करोगे एरर को, विश्लेषण करोगे उनका, रिव्यू करोगे student solution to analyse identify pattern of error. आप आइडेंटिफाई करने की कोशिश करोगे कि बच्चा कौन से एरर कर रहा है। जैसे मैंने आपको बताया कंसेप्ट समझ नहीं आ रहा उसको, कैलकुलेशन में गलती कर रहा, या प्रोसीजर समझ नहीं आया उसको सॉल्व करने का। Categorize them into types of error, तो कैटेगराइज कर दो कि कौन कौन से एरर कर रहे हैं बच्चे। जैसे कंसेप्चुअल यानी उसको कंसेप्ट समझ नहीं है, कैलकुलेशन में गलती कर रहा है, प्रोसीजर समझ नहीं आ रहा उसको, या प्रोसीजर में उसने मिस्टेक करी है, तो मिस्टेक तब भी करेगा ना जब उसको समझ ही नहीं होगी उस चीज़ के बारे में। अब आप जो है वो Diagnostic chart जो है उसको डिज़ाइन करोगे, ठीक है। तो create a table with following columns आपको बना देने हैं, जिसमें आपको देखो मैं सीधा आपको दिखाई देता हूँ, वैसे ऐसे करके बनेगा आपका। प्रॉब्लम नंबर वन, टाइप क्या error, description of the error, possible cause और रेमेडियल एक्शन, ये बनाना है आपको पेपर में, ठीक है। और थोड़ा सा लिख के भी आना है ये वाला। तो प्रॉब्लम नंबर या टाइप में आप वही लिखोगे, स्पेसिफाई क्वेश्चन नंबर और टाइप ऑफ प्रॉब्लम, जैसे addition, solving question, sorry solving equation etcetera. Type of error कौन सा है, कंसेप्चुअल है, जैसे बच्चे को कंसेप्ट जो भी है वो समझ नहीं आया उसको, उसने गलत या प्रॉपर उसको कन्फ्यूजन है, मिसकंसेप्शन है।
सेकंड आपका आएगा प्रोसीजर एरर। प्रोसीजर एरर में वही आएगा कि बच्चा जो है वो प्रोसेस, यानी जब भी वो इक्वेशन सॉल्व कर रहा है स्टेप बाय स्टेप, तो उसको कहीं ना कहीं कुछ स्टेप की जो है वो क्लैरिफिकेशन नहीं है। जैसे इक्वेशन से जो है इक्वल टू के उस साइड कैसे लेके जाना है, साइन चेंज हो जाता है या कुछ ऐसी मिस्टेक कर रहा है, तो प्रोसेस की समझ नहीं है उसको, तो इनकरेक्ट Steps या प्रोसीजर के बारे में उसको इन्फॉर्मेशन नहीं है, वहाँ पे गलती कर रहा है। कंप्यूटेशनल एरर, यानी बच्चा जो है वो कैलकुलेशन में गलती कर रहा है, addition subtraction so on. Misreading error भी हो सकता है, बच्चा जो है वो लिखा कुछ और था, पढ़ कुछ और लिया, पढ़ कुछ और लिया, समझ कुछ और लिया, ठीक है। तो misinterpretation of the problems language. Incomplete solution, बच्चे ने सॉल्व तो करा लेकिन एंड में सोल्यूशन सही नहीं आया, तो problems not fully worked through. अब आ जाएगा डिस्क्रिप्शन ऑफ द एरर। तो थर्ड आपका जैसे मैंने बताया यहाँ पे क्या लिखोगे, डिस्क्रिप्शन ऑफ एरर बताओगे आप, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में वही लिखोगे मिस्टेक मेड बाय स्टूडेंट्स, वो डिस्क्राइब करनी है आपको, ठीक है। एंड, uh, पॉसिबल कॉज क्या हो सकता है, ये आपने हाइपोथेसिस या आपका आपके हिसाब से चलता है कि क्या कॉज हो सकते हैं, क्यों बच्चे ने ये गलती करी। तो यहाँ पे आप हाइपोथेसिस बनाते हो, ठीक है, यहाँ बहुत सारी स्टेटमेंट्स बताते हो कि why the student made the error, क्यों उसने करा होगा, जैसे प्रैक्टिस नहीं करी है, या तो मिसअंडरस्टैंडिंग है उसको कंसेप्ट की, या तो कन्फ्यूजन है उसको रूल्स के बारे में, तो यही कॉजेस हो सकते हैं। उसके बाद रेमेडियल एक्शन आप जो है वो कैसे उसको ठीक कर सक-, अ, सकते हैं जो भी उसने गलती करी, तो सुजेस्ट करोगे आप कुछ टीचिंग स्ट्रेटजीज या interventions to address the error, जैसे फिर से रीटीच करना है कंसेप्ट, मोर एग्जाम्पल देनी है, बच्चों को प्रैक्टिस करवानी है, ऑडियो विजुअल एड्स यूज़ करनी है, so on so on so on, ये आपका आ जाएगा रेमेडियल एक्शन। अब इसमें ना देखो, ये आपको मैं बता देता हूँ, वैसे आपको ये वाला करना है, ठीक है, आपको ये वाला करना है अगर पेपर में आया, ये वाला आपको नहीं करना है। वैसे इसके स्टेप तो समझ आ गए, जो मैंने पीछे एक्सप्लेन करा वही है ये, ठीक है, कुछ नहीं है। यहाँ पे देखो हेडिंग मैंने आपको बता रखी है। वैसे सबसे पहले क्या है, प्रॉब्लम नंबर लिख देना 1, type of error, description, possible cause, remedial action. Conceptual जैसे इनकरेक्टली अप्लाइड दी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी जो होती है हमारी, पढ़ी होगी आप सबने, ए के साथ मल्टीप्लाई होती है एक्स प्लस वाई को, तो हो सकता है उसने गलत कर लिया और यहाँ पे होता है ए एक्स प्लस ए वाई, तो इसको उसने गलत अप्लाई कर लिया, ठीक है। And misunderstand how the property work, उसको पता ही नहीं था उस चीज़ के बारे में, तो ये पॉसिबल कॉज हो सकता है। रेमेडियल एक्शन क्या हो सकता है, तो रीटीच करेंगे उसको डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी विद एग्जाम्पल, बस आपको ये लिखना है, यही तो हमारा चार्ट है। प्रोसीजरल आ गया, मतलब प्रोसेस जो भी स्टेप होंगे, पोर अंडरस्टैंडिंग है उसको प्रोसीजर की, और उसको हम बाद में स्टेप बाय स्टेप सिखाएँगे कि कैसे आपको ये सॉल्व करनी होती है कोई क्वेश्चन। कंप्यूटेशन यानी वही आ गया कैलकुलेशन में।
और बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा क्या रेमेडी आए, रेमेडी क्या आएगी कि इनकरेज करेंगे बच्चों को कि डबल चेक करना है आपको आंसर को एक बार पीछे जाके फिर से। मिस रीडिंग में आ सकता है, जैसे उसने ग्रेटर देन को पढ़ लिया लेस देन, ठीक है, तो प्रॉब्लम को इंटरप्रेट करने में उसको कन्फ्यूज़न है, ये कॉज हो सकता है। और हाईलाइट कर देंगे the key terms in the problem, ये उसको हम रेमेडियल एक्शन लेंगे उसके प्रॉब्लम के खिलाफ या एरर के खिलाफ। इनकम्प्लीट सोल्यूशन, यानी बच्चा जो है वो ट्राई तो करेगा, क्वेश्चन निकाल तो लेगा, लेकिन एंड जो है उसका निकल नहीं पाएगा, सोल्यूशन जो है वो प्रॉपर नहीं निकाल पाएगा। तो stopped before finding the final answer वही आ गया। Didn't finish the solution process, ये पॉसिबल कॉज हो सकता है। और training in checking all steps are completed, उसको हम ट्रेन करेंगे कि बच्चा पार्टी पूरे के पूरे स्टेप चेक करने हैं जब भी आप, जब भी आप, जब भी आप कोई क्वेश्चन सॉल्व करोगे। अब यहाँ पे एक एग्जांपल दी हुई है मैंने, Error Analysis Table, टॉपिक रहेगा आपका सॉल्विंग लीनियर इक्वेशन, ठीक है। तो यहाँ पे देखो वही आ गया कंसेप्चुअल, और यहाँ पे ना एग्जाम्पल भी ली हुई है नीचे। तो देखो यहाँ पे बच्चे ने क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे three x plus two x is equal to five लिख दिया। तो student incorrectly combined like terms, मतलब जो लाइक टर्म्स है ना उनको उसने इनकरेक्टली कंबाइंड कर दिया, इंस्टेड ऑफ फाइव एक्स उसने लिख दिया फाइव। समझ आ गया आपको? उसका मतलब क्या हुआ, पॉसिबल कॉज यही हो सकता है कि बच्चे को जो है वो लाइक टर्म्स के बारे में मिसअंडरस्टैंडिंग है। अब रेमेडियल एक्शन क्या आ जाएगा कि बच्चे को हम फिर से रीटीच करेंगे कि कैसे आपको कंबाइन करना होता है लाइक टर्म को एग्जाम्पल के साथ, उसको हम फिर से रीटीच करेंगे। ये हो सकती है रेमेडियल एक्शन। ऐसे करके आप प्रोसीजरल का लिखोगे। अब बच्चा जो है वो इसने इसका आंसर क्या लिख दिया, टू एक्स का सिक्स आंसर लिख दिया उसने, नहीं टू एक्स का नहीं, उसको इक्वेशन दी गई थी ये वाली, तो उसने लिख दिया एक्स का आंसर सिक्स। समझ आ गई। तो यहाँ पे बच्चा जो है वो दोनों साइड टू से डिवाइड करना भूल गया, क्योंकि यहाँ पे भी टू से डिवाइड करना था टू कट जाएगा, यहाँ पे भी टू, तो आंसर थ्री, लेकिन उसने आंसर लिख दिया सिक्स ही, तो इसका मतलब बच्चा जो है वो दोनों साइड डिवाइड करना भूल गया। तो पोर अंडरस्टैंडिंग ऑफ प्रोसीजर, उसको प्रोसेस की प्रॉपर समझ नहीं है। तो इसको क्या करेंगे, रेमेडियल एक्शन ये आएगा, practice solving multi step equations with feedback के साथ प्रैक्टिस करवाएंगे उसको। कंपटीशन सॉरी कंप्यूटेशन यानी एडिशन सब्सट्रैक्शन वही आ जाएगा इसमें। तो मिसकैलकुलेटेड अरिथमेटिक, जैसे उसने इक्वेशन का आंसर लिख दिया नाइन, ट्वेल्व में से फोर गए नाइन, लेकिन इंस्टेड ऑफ एट होना कितना था एट, तो इसका मतलब क्या हो गया, केयरलेस अरिथमेटिक मिस्टेक, क्योंकि ये तो कॉमन मिस्टेक है, ये तो करता ही नहीं कोई, कॉमन मिस्टेक नहीं है, सॉरी बहुत रेयर मिस्टेक है, ऐसा करता नहीं है कोई, ठीक है। तो इसका मतलब वो बच्चा वहाँ पे उतना केयरफुली नहीं कर रहा था अरिथमेटिक कैलकुलेशन। तो बच्चे को हम इनकरेज करेंगे डबल चेकिंग कैलकुलेशंस, कि कैलकुलेशंस को जब भी आप कैलकुलेशन करते हो बच्चों तो आपको दो बार चेक करना है, डन। उसके बाद ये रेमेडियल एक्शन आ जाएगा। Then fourth point miss reading, तो मिस रीडिंग ग्रेटर देन को उसने पढ़ लिया लेस देन, ठीक है। और confusion in problem interpretation, misinterpretation of symbol, यानी उसको सिंबल्स का भी प्रॉपर आइडिया नहीं है, ठीक है। और मिस इंटरप्रेट कर रहा है वो प्रॉब्लम को। तो teach students to carefully read and interpret symbol, तो ये उसको सिखाने पड़ेंगे। यस, यही रेमेडियल एक्शन आ सकता है। इनकम्प्लीट सोल्यूशन मतलब बच्चा जो है वो फंस गया, आधा छोड़ के आ गया। तो student solve the equation but didn't check the solution, तो lack of checking process, stress the importance of verifying solution, ये वही आ गया, ठीक है। या फिर आंसर गलत आ गया उसका। इनकम्प्लीट सोल्यूशन में ये मतलब हुआ निकालते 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 एंड तक पहुंच गया, लेकिन आंसर उसने कुछ और ही लिख दिया या फिर आंसर तक पहुंचा ही नहीं। उसके बाद इनके डिटेल्ड ब्रेक डाउन है, ठीक है, इसमें कुछ नहीं है, वही है जो ऊपर लिखा हुआ है, देख लो यहाँ पे। एरर टाइप कंसेप्चुअल था पहला, डिस्क्रिप्शन ये लिख देना थोड़ा सा, ठीक है। बच्चा जो है वो इनकरेम-, इनकम, अ, सॉरी, इनकरेक्टली कंबाइन कर रहा है लाइक टर्म को, ठीक है, इंस्टेड ऑफ फाइव एक्स लिख दिया उसने फाइव। पॉसिबल कॉज क्या हो सकता है कि बच्चों को टर्म को कैसे कंबाइन करना होता है ये नहीं पता उसको। रेमेडियल एक्शन यही आएगा, उसको हम फिर से समझाएंगे लाइक टर्म्स क्या होती हैं और कैसे इनको कंबाइन करते हैं, एग्जाम्पल के साथ ए बी एड का यूज़ करके। प्रॉब्लम नंबर टू प्रोसीजरल था, बच्चा जो है वो दोनों साइड डिवाइड करना भूल गया था, आंसर उसने एक्स का छः ही छोड़ दिया था, यानी सिक्स। पॉसिबल कॉज यही हो सकता है कि बच्चे को जो है वो प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि मल्टीपल स्टेप में इक्वेशन को कैसे सॉल्व करना है। रेमेडियल एक्शन क्या लेंगे, यही लेंगे, बच्चे को सिखाएंगे हम कि कैसे मल्टी स्टेप इक्वेशन को सॉल्व किया जाता है step by step. Problem number three, error type conceptual, sorry computational की एडिशन सब्सट्रैक्शन वही आ गया, कंप्यूट, अ, कंप्यूट कैलकुलेट कैसे करना है, तो उसने गलती करी थी यहाँ पे। डिस्क्रिप्शन में वही आ गया कि उसने कंप्यूटेशन जो है वो इनकरेक्ट करी थी, ये लिख दिया था उसने, इंस्टेड ऑफ एट नाइन लिख के आ गया था वो, twelve minus four. Possible cause यही हो सकता है कि बच्चे ने जो है वो अटेंशन नहीं दी है इतनी, क्योंकि अटेंशन दी होती तो ये होता। अब इसका रेमेडियल एक्शन क्या आएगा, तो बच्चे को बोलेंगे डबल चेकिंग करनी है आंसर की जब भी आप कैलकुलेशन वगैरह करते हो। Problem number four, error type क्या था, मिसरीडिंग, बच्चे ने प्रॉपरली रीड नहीं करा था क्योंकि उसने ग्रेटर देन को क्या पढ़ लिया था, लेस देन। पॉसिबल कॉज यही हो सकता है कि बच्चे ने अटेंशन नहीं दी, या तो प्रॉपर इंटरप्रेट नहीं कर पाया, या सिंबल को अंडरस्टैंड नहीं कर पाया वो। रेमेडियल एक्शन तो यही आएगा कि बच्चे को हम यहाँ पे बताएंगे कि जब भी क्वेश्चन आता है उसको ध्यान से पढ़ो, या फिर उसको हम सिंबल्स का इंटरप्रिटेशन सिखाएंगे, ठीक है। Problem number five, error type क्या था, इनकम्प्लीट सोल्यूशन। डिस्क्रिप्शन लिख देना थोड़ा सा कि student solve the equation but didn't verify the answer, if the solution satisfy the original equation. हाँ, मतलब क्या ओरिजिनल इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है आंसर की नहीं, तो उसने वेरीफाई नहीं किया, आंसर गलत आ गया उसका। तो ये डिस्क्रिप्शन लिख दोगे। पॉसिबल कॉज क्या है कि बच्चे को ये नहीं पता है कि दोबारा भी आंसर जो है वो चेक करना चाहिए, तो student may not know the importance of checking their answers. Remedial action क्या आएगा, teach students to substitute the solution to original equation to verify correctness. तो अगर करेक्टनेस वेरीफाई करनी है तो ओरिजिनल इक्वेशन में उसकी वैल्यू जो भी आ रही है आपकी एक्स की निकाल के उसको पुट कर लो, तो अगर सेटिस्फाई हो रहा है तो इसका मतलब आपका आंसर ठीक है। तो ये बच्चों को सिखाना है। तो उसके बाद यहाँ पे एक और देखो, वैसे अगर करना होगा ना तो ये कर लेना, वैसे बुक वाला दिया हुआ है जो आपकी बुक पे, नेम ऑफ द स्टूडेंट्स, नहीं तो रहने दो उसको, कुछ नहीं है इसमें वैसे। ये वही आ गया देखो यहाँ पे, सब्सट्रैक्शन, इन इक्वेशन, मल्टीप्लाई, ये कुछ यहाँ पे आ जाएंगे क्वेश्चंस इनके। Simple addition, side difference, score कितना ले रहे हैं बच्चे, एबसेंट कितने रह रहे हैं क्लास में, वही वाला बच्चा जैसे राजेंद्र जो है ट्वेंटी स्कोर ले रहा है, ठीक है, इसने गलती कोई भी नहीं करी, सब्सट्रैक्शन में भी नहीं करी, मल्टीप्लाई में भी करी, इक्वेशन में भी नहीं करी, डेसिमल में भी नहीं करी, सिंपल एडिशन में भी नहीं करी, साइड डिफरेंस में भी नहीं करी, तो ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी लेके आ रहा है ये राजेंद्र। समझ आई, समझ आई। एबसेंट क्लास में भी बहुत कम रह रहा है, ये याद रखना, हमने रिमार्क दे दिया इसको वन। उसके बाद देखो ये एबसेंट कितने रह रहा है, तीन, सिर्फ तीन एबसेंट हैं, और इसकी गलती भी एक ही है, सिर्फ एक ही इसका साइड डिफरेंस निकालने में इसने गलती कर दी हुई है, एक ही मिस्टेक है इसकी। ये होता है आपका चार्ट, ठीक है। तो ये भी आप बना के आ सकते हो, आपको समझ आ गई होगी ना। अब यहाँ पे उषा पांडे ने कोई भी गलती नहीं करी, सिर्फ एक गलती करी है, और ये क्लास में भी सिर्फ तीन बार एब्सेंस रही है। उसके बाद देखो यहाँ पे थर्ड, थर्ड की बात करें, इसने सेवनटीन जो है वो मार्क्स लेके आई है, नाइनटीन लेके आई है। अब ये जितेंद्रा जो है ये सेवनटीन लेके आया है, दो इसकी मिस्टेक हुई है मल्टीप्लाई करने में, एक हुई है इसकी यहाँ पे, सत्रह मार्क्स लेके आ रहा है, चार बार ये एबसेंट रहा है क्लास में, ये आ जाएगा। अब इन सबसे जो डिफ़िकल्ट, सॉरी जिसको सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्टी आ रही है वो कौन सा है, ये इमरान है, जिसने सबसे ज़्यादा गलतियाँ करी हैं। टेन मार्क्स ले रख के आ रहा है ये आउट ऑफ ट्वेंटी, ठीक है। और क्लास में से भी इतनी बार बंक रहा है ये, कितनी, ट्वेल्व टाइम्स। समझ आई आपको। अब नीचे टोटल स्कोर भी लिख सकते हो आप, ठीक है, इंटायर क्लास का, और number of right response in the entire class में कितने रहे, तो इनका परसेंटेज भी निकाल सकते हो आप, ठीक है। ट्वेंटी टोटल है, उसके हिसाब से निकाल लो बाकी आप। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं, परसेंटेज ऑफ राइट आंसर भी आप जो है वो निकाल सकते हो। एंड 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 देखो यहाँ पे अभी कहाँ गया, ये हो गया। अब इसी के आधार पर हमने जो है वो पता कर सकते हैं कि वीकनेस जो है वो सेवन स्टूडेंट की यहाँ पे हमने आइडेंटिफाई करने की कोशिश करने की, सॉरी आइडेंटिफाई करने की कोशिश करी। इमरान सबसे वीकेस्ट आया, ठीक है, और जिसमें दस मार्क्स लेके आया वो आउट ऑफ ट्वेंटी, और उसकी एब्सेंस भी बहुत ज़्यादा है क्लास के अंदर, ठीक है। कुछ ना कुछ तो होगा कि तभी तो वो एबसेंट रह रहा है, या तो उसके अंदर डर है, या उसको समझ नहीं आ रही तभी वो एबसेंट रहता है, और तभी इतने कम नंबर हैं, ठीक है। और, और साइड डिफरेंस के देख लो, यहाँ पे उसने छः के छः क्वेश्चन गलत करे हुए हैं, ठीक है। तो इसका मतलब साइड डिफरेंस के बारे में उसको बिल्कुल ही नॉलेज नहीं है, यही मतलब हुआ ना। And he appear that disinterest in the subject, carelessness, हाँ मतलब it appears that, मतलब इससे यही पता चल रहा है हमें कि बच्चा जो है उसका इंटरेस्ट नहीं है सब्जेक्ट में, बिल्कुल केयरलेस, Misunderstanding या absence in the class has caused him to remark weak in the subject. या तो क्योंकि एबसेंट भी बहुत बार रह रहा है वो, तभी वो सबसे लोएस्ट आया। वहीं पे दूसरी साइड हम देखें राजेंद्रा जो है वो ब्रिलियंट स्टूडेंट है, ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी लेके आ रहा है वो। इसका मतलब यही है कि बच्चे को, उस बच्चे को प्रॉपरली समझ आ रही है, किसको, राजेंद्रा को। उषा पांडे जो है वो भी टैलेंटेड बच्ची है, ठीक है, क्योंकि उसने सिर्फ एक गलती करी है और, और हो सकता है वो बाई चांस मिस्टेक हुई हो, क्योंकि जहाँ पे वो नाइनटीन लेके आ रही है इसका मतलब कहीं ना कहीं एक आधी गलती बाई चांस हो जाती है, ठीक है। और इस तरह से हमें ये चार्ट जो है वो पूरी की पूरी ग्रुप ऑफ बच्चों के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है कि कौन-कौन से बच्चे को क्या-क्या दिक्कत आ रही है, क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, thus the above diagnostic chart is a blueprint of the weakness and difficulties of the student. ये लिख लोगे अभी, समझ आ गई, यही तो बता रहा है ये, यही तो ब्लूप्रिंट है कि कौन-कौन सी वीकनेस है, किस किस बच्चे की क्या-क्या वीकनेस है। तो यहाँ पे देखो इमरान जो है ना, सबसे ज़्यादा वीकनेस किसमें आ रही है इसकी, साइड डिफरेंस में, छः के छः गलत करके आया वही, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे it indicates about a particular student what error he has committed. तो यहाँ पे ये दर्शाता है कि कौन से बच्चे ने कौन सा एरर जो है वो करा हुआ है, and where and what remedy can be arranged for him, और कहाँ पे करा है, ठीक है, कौन सा एरर करा है, कहाँ पे करा है और कौन सी रेमेडी जो है हम उसके लिए अरेंज कर सकते हैं, ये हमें इस चार्ट से पता चल जाता है। तो इसी को बोलते हैं हम क्या, टेस्ट एनालिसिस चार्ट। समझ आ गई? So that's all about today session, और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.